उत्तर प्रदेश में करीब तीन महिने बाद बिदान सवाद 2022 का चुनाव है इसको लेकर सभी पार्टी तैयारी में जुड गई हैं इसी चुनावी पिगरिया के चलते नए वोडरों के भी बोर्ट बनाये जा रहे हैं आश्रिक हाबात इताल में समाजबादी पार्टी के MLC दिली पियादव के नितरत में बोर्ट बनाव अभ्याद चलाया गया जिसमें छेत्रीय लोगों के बोर्ट बनाये गए वहीं MLC दिली पियादव ने लोगों से अपील की कि वह 18 एक से उपर हैं जिनके बोर्ट नहीं ब यहां इस समय 2022 में विधांसा का चुनाव में चुनाव से पहले बोट बनाने की बिश्य समयान चलते हैं सरकार की तरफ से यह भी अभियान सरकार की तरफ से चला है अभी में दैक बढ़ने साबैस क कहा प्श्यास एक लोग होने लोगों को जागरों करने के हैं हैं लँसक्ति हमारी भीजां चाहिक数 बेट definitely लेक Murder & mundane और जब वहारी लोग जनरू जब मिल रहाती है तो बोट ज़्याद कि आते हैं опыт लोग कम मैं दे हैं लोग अपने फोटो भी दे रहे हैं I.D.द रहा है कभी नहीं हों पाती है तो हमाइ applaud करते हैं फोटो निकल बथे न्युक्त करोंपिवन पाती है उसी हमुदिस तक भूत वोट बनेंगे एंगे वकार करनेगं चुछ पहले आती है पर 18 बरस के बादी तक हमारा आठारा बना Eigen है तो हूसको बएट दुर smiles यह शरूर है कोई-श्रूल सपघ्री सिलने हैं हुआ मिला और हम आपके माद़न से कहना चाहेंगे करना चाहें निमदत करना चाहें इस मत का बड़ा प्रयों होता है इससे सरकार गृती जाती है प्लस विकास पर निर्वर करता है एक बोट की बड़ी कीमत होती है बोट बनमाना आवस्चक है अठारे साल से उपर सभी भेन भाई सभी बोट बनमाने का की किरपा कर रहें जिससे आगे 2022 में सरकार के लिए बोट डाल सके हमें अमीदे अखलेश जी बहुत मेहनत कर रहे हैं समाजबादी पार्टी की सरकार बनेगी माननी पूरुफ सांसद अच्छे जादर जी माननी प्र सब्सक्राइब कर रहे हैं सरकार समाजबादी पार्टी बनेगी और ज्यादा विकास हम लोग छित्न में करा सब्सक्राइब